सभी बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी worksheet नंबर चवालीस, कक्षा दसवीं विज्ञान, <clears throat> जो कि आपको चौदह अक्टूबर को करनी है, वो डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि आपका पाठ जो है आवर्त सारणी वाला चल रहा है, उसके अंदर हमने आज जो है मेंडलीफ के बारे में पढ़ना है कि जो मेंडलीफ ने आवर्त सारणी दी थी डॉबने और न्यूलैंड्स के बाद, उसमें क्या था। सबसे पहले मेंडलीफ के बारे में जान लेते हैं। मेंडलीफ का जन्म 8 फरवरी 1834 में रूस के पश्चिम साइबेरिया के टोबलसक नामक स्थान पर हुआ था और इन्होंने प्रस्तावित तत्वों की व्यवस्था को मेंडलीफ की आवर्त सारणी कहा जाता है। इनकी जो आवर्त सारणी थी उसमें रसायन में एकमेव सिद्धांत साबित हुआ और इन इससे नए तत्वों की खोज के लिए भी प्रेरणा मिली। इनको जो है हम आवर्त सारणी का जन्मदाता भी कहते हैं, फादर ऑफ periodic table. अब जब हमारे जो है अष्टक के सिद्धांत को जब अस्वीकार कर दिया गया तो उसके बाद बहुत सारे वैज्ञानिक जो हैं अलग-अलग तत्वों की खोज और उनको किस तरह से जो है अलग-अलग रूपों में रखा जाए उसमें लग गए थे। और उसी में फिर जो है इस रूसी रसायन शास्त्री दमित्र इवानची मेंडलीफ ने जो है जो कार्य किया वो बहुत ही अच्छा कार्य था। तत्वों की आवर्त सारणी के प्रारंभिक विकास में उनका बहुत ही अहम योगदान था। उन्होंने तत्वों को उनके मूल गुणधर्म, परमाणु द्रव्यमान तथा रासायनिक गुणधर्मों के समानता के आधार पर व्यवस्थित किया। तो ये आपको याद रखना है। कौन-कौन से बिंदु उन्होंने ध्यान में रखे वो हम देखते हैं। पहला था कि उन्होंने तिरसठ तत्वों के ऊपर जो है अपना कार्य प्रारंभ किया था और उन्होंने परमाणु द्रव्यमान एवं उनके भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्मों के बीच के संबंधों को अध्ययन किया सबसे पहले। फिर उन्होंने रासायनिक गुणधर्मों के अंतर्गत मेंडलीफ ने जो तत्व हैं उनको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ बनने वाले उनके यौगिकों के आधार पे उनका ध्यान चला गया। उन्होंने हर तत्व को उसके ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके देखी और उन्होंने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का चुनाव इसलिए किया क्योंकि ये दोनों ही तत्व जो हैं बहुत ही सक्रिय होते हैं और अधिकांश तत्वों के साथ अभिक्रिया करके ये यौगिक बनाने में सक्षम है। तो फिर उन्होंने जो भी उनको हाइड्राइड और ऑक्साइड के सूत्रों को उन्होंने वर्गीकृत करके एक मूलभूत गुणधर्म मान लिया कि जो भी उसका ऑक्साइड बनाएगा उसको एक जैसे ऑक्साइड वालों को एक ही समूह के अंदर रखा गया। समान गुणधर्म वाले तत्वों को एक साथ रखने पर उन्होंने पाया कि जब ऐसा कर रहे हैं तो तत्व अपने आप परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में भी व्यवस्थित हो रहे हैं। और यह भी देखा गया कि समान भौतिक एवं रासायनिक गुणधर्म वाले विभिन्न तत्व एक निश्चित अंतराल के बाद फिर वापस आ जाते हैं। तो इन्हीं के आधार पर उन्होंने कहा कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमान का ही आवर्त फलन होते हैं। तो ये उनका जो है आधार था। उसके बाद उन्होंने जो है ऊर्ध्व स्तंभ को जो है ग्रुप का नाम दिया, समूह, और क्षैतिज पंक्तियों को पीरियड और आवर्त कहते हैं, ये नाम दिया।
ये जो है उन्होंने अपना periodic table बनाया था, जिसके अंदर उन्होंने आठ समूह दिए थे और इसमें जो है उत्कृष्ट गैसों के लिए अगर उस टाइम तक डिस्कवर नहीं थी तो आराम से एक नौवां समूह भी बनाकर यहाँ रखा जा सकता था बिना पूरे periodic table को हिलाए हुए। उसके बाद उन्होंने छः जो हैं इसके अंदर आवर्त दिए। अब आप देखोगे ऊपर सभी का फॉर्मूला लिखा हुआ है कि किस तरह से वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके ऑक्साइड और हाइड्राइड बनाते हैं और उसके आधार पे जो है उनके नीचे वो तत्व रखे हुए हैं। प्रश्न उत्तर देखते हैं। मेंडलीफ की आवर्त सारणी का उपयोग निम्नलिखित तत्वों के ऑक्साइड के सूत्र का अनुमान करना है हमने। तो आप देख सकते हो potassium K two O, carbon dioxide C O two, aluminium A L two O three, silicon S I O two, beryllium B A O. Beryllium वैसे तो एल्यूमिनियम वाले ग्रुप में है, लेकिन ये ज़्यादा मात्रा में इस अवस्था में पाया जाता है वातावरण में, इसलिए हम बी ए ओ लिख रहे हैं, B two B A two O three नहीं लिख रहे हैं। उसके बाद जो है मेंडलीफ द्वारा निर्मित आवर्त सारणी के नियम का आधार क्या था कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन होते हैं। तो ये प्रश्न दो का उत्तर है आपका। उसके बाद प्रश्न तीन, मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी तैयार करने के लिए कौन कौन से मापदंड, एक तो उन्होंने परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया और रासायनिक गुणों की समानता, यानी समान रासायनिक गुणों वाले तत्व एक ही समूह में होने चाहिए, इस चीज़ का भी उन्होंने ध्यान रखा। चौथा प्रश्न है, मेंडलीफ ने तत्वों के ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन के साथ बनने वाले यौगिकों पर अपना ध्यान केंद्रित क्यों किया? ये भी हमने बात करी थी, क्योंकि वो अत्यंत सक्रिय हैं और अधिकांश तत्वों के साथ यौगिक बनाते हैं, इसलिए उन्होंने इनके ऊपर अपना ध्यान केंद्रित किया। पांचवा आपका जो है फिल इन the blanks है, उधर स्तंभ को समूह कहते हैं, ग्रुप, और क्षैतिज पंक्तियों को आवर्त या पीरियड कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को।